तो ये जो पूरी जो चैट है वो सामने आई है और इसमें वो तमाम बातें निकल कर सामने आते हैं जो इस बात की तस्दीक करती हैं कि हाँ ड्रग डीलर के साथ रिया की बातचीत हुआ करती थी इस बीच सुषान सिंग राजपूत के पिता केके सिंग ने रिया चक्रवर्ती की गरफतारी की मांग उठाई उन्होंने रिया को सुशांत की हत्या का आरोपी बताया और दोशी बताया और सुशांत के और उसे शिरा दिलाएंगे. चले एक वो फिर साब को सुनवाते हैं सुषान के पिता केके सिंग ने क्या कहा? तो सुना अपनी सुषान के पिता साफतार पर ये कह रहे हैं कि रिया ने जहर दिया सुषान सिंग राजपूत को और वही उनके बेटे की हत्यारियम सीधे मुंबई की तरफ रुख कर लेते हैं हमारे सयोगी इस वक्त हमारे साथ अभिशेक पांडे मुंबई से लाइफ जुड़ रहे हैं जो की DRDO दफतर के बाहर मौझूद है अभिशेक सबसे पहले तो ये ब अभिशेक क्या आवाज मिल पारी आपको अभिशेक कौन लोग आज बुलाए गए पूच्टाच के लो अभी तक किन कि लोगों से CBI पूच्टाच कर चुकी है CBI की पूच्टाच की लिस्ट लंबी है लेकिन जिस तरीके से आज सुबह से ये अक्टिविटी दिख रही है सुबह साड़े आठ बजे के आज पास सिदार पिठानी को बुलाया गया उसके बाद फिर नीरज को यहाँ पर लाया गया उसके साथ साथ जो पूर एकाउंटेंट थे उनको यहाँ बुलाया गया और अब सौविक पहुचा है उसके साथ साथ CBI के सारे बड़े ओफिसर्स यहाँ पहुचे हैं ताकि उनसे पूस्ताच की जा सके और हो सकता है CBI यहाँ पर जो तमाम सारे अलग-अलग स्टेटमेंट्स लिये हैं उसके बाद आमने सामने बिठा करके भी पूस्ताच कर सकती है जिसको क्रॉस वेरिफिकेशन बोलते हैं अक्तिविटी जिस तरीके से चल रही है डियाइडियो गेस्था उसकी उस्याप अंदाजा लगा सकते हैं कि सुबह सारे आट बजे से जो सक्री हुई है CBI के टीम एक के बाद एक सारे गवाह और सारे इस केस से जुड़े हर वो सक्स और हर पहलू को लाने की कोशिश की जा पहुंच चुके हैं और उन से पूस्ताच शुरू है अमोमन CBI की पूस्ताच लंबी होती है लेकिन अगर लिस्ट की बात करें तो अब तक करीब आधा दर्जन से जादा लोग जो इस केस से जुड़े लोग थे उन सारे लोगों को CBI ने एक बार बुला के पूस्ताच कर बड़ी खबर आ रहे है नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की टीम गोवा में गौरवारय की तलाश में जूट गई है जिहां वो किर्दार है जिस पर आरोप लग रहे हैं कि वो ड्रक्स को रिया तक पहुंचाता था गौरव आर्या और रिया के बीच की चैट जाच एजिंसियों को मिली है और उसी चैट की आधार पर गौरव आर्या की NCB लगातार तलाश कर रही है सुषान केस में एक और एहम किरदार संदीप सिंग जिहां संदीप सिंग से आज CBI पूछताच करेगी संदीप सिंग कल ही दिली से मुंबई पहुंचे है संदीप सिंग खुद को सुषान सिंग का दोस्त बताते लेकिन हैरानी की बात ये है कि संदीप सिंग की call detail ये बताती है कि पिछले एक साल में दोनों के बीच कोई बातचीत नहीं हुई थी इसके अलावा संदीप सिंग की call detail ये भी बताती है कि वो इस मामले की जाच कर रही मुंबई पुलिस के दो अधिकारियों के संपर्क में भी था और उसने पांच बार दोनों से बातचीत की थी इतना ही नहीं आरोप ये है कि सिधार्ट सिंग सुषांत का सुषांत का शब ले जाने वाले आम्बुलेंस के ड्राइवर के संपर्क में भी था संदीप CBI आज इनी से जुड़े सवाल सिधार्ट से कर सकती है सुषांत सिंग राजपूर्ट मौत के मामले में संदीफ सिंग हमेशा संदिक रहा है और संदीफ के घेरे में रहा है को कि जिस तरह के से all details उसकी सामने आई उसमें साफ सोर पर पता चल आए कि संदीफ सिंग लगातार अंबुलेंस के ड्राइवर उनके मालिक में था 14 जून को संपर्ख में था और 16 जून को भी संपर्ख में था एम्पूलिन्स के डाइवर के साथ 7 यह भी जानकादी मिलती है कि मुंबई प्रूस की जान्श दिका रही हैं उनके भी लगातार संपर्ख में था संदीप स् petals कहीं न कहीं संदीप सिंग के उपर संदे लगातार गहराता जा रहा है और माना जा रहा है कि इस पूरे मामले में CBI जल्द ही संदीब सिंग को पूछ आज़ कर सकती है हमको बताँ चाहेंगे संदीब सिंग पिस्ते कई दूनों से मुंबई के बाहर थे स्टेट्मेंट के लिए डियाइड और कैस्ट बला सकती है और इस बीच तुशान सिंग राजपूत के पिता के वकील विकास सिंग के मुताबिक द्रक्स चेन से जुड़े लोगों के नाम सामने आने के बाद इस केस में बड़ा खुलासा हो सकता है बिकास सिंग को उम्मीद यह है कि मामले की जाच करे एजनसिया जलद ही सच को सामने लाएंगी तो वो पूरे चेन को इस्टेबलिश करना पड़ेगा पीछे का चेन पिर आगे का चेन देहना पड़ेगा कि ये कहा कहा जाता था कौन कौन और लोग इसका इस्तिमाल करते थे क्योंकि वो जब इस्तिमाल करने वालों का नाम जब सामने आएगा तो पता चलेगा कि और भी कौन कौन सप्लायर थी क्योंकि हर कोई एक सप्लायर तो रखता नहीं है तो इसलिए मेरे कहाल से ये बहुत बड़ा खुलासा है नार्कोप्टिक्स कंट्रोल ब्यूरो इसमें आने से ये दोनों बैक एंड का भी चेन और फरंट एंड का चेन दोनों पर खुलासा होने की कुछ उम्मीद है